रिजल्ट का दिन आज NDA को इस बार 60 सीटों का नुकसान होता हुआ अभी तक दिख रहा है रोजानों में अब तक बड़ा नुकसान NDA को होता हुआ दिख रहा है 2019 के मुकाबले NDA को इस बार अभी तक 60 सीटों का नुकसान होता हुआ दिख रहा है बड़ी खबर इस वक्त आ रही है रोजान दोपहर के एक बज रहे हैं और ऐसे में 2019 के मुकाबले अभी तक की जो इस्तिय तस्वीर है 60 सीटों का नुकसान NDA को होता हुआ दिख रहा है हलाकि अभी जो सरकार बनाने के लिए मैजिकल फिगर है उसके आसपास NDA ही है लेकिन 60 सीटों का नुकसान इस बार होता हुआ अभी तक दिख रहा है रुजानों में एक बड़ा उलट फेर और मजबूती के साथ विपक्ष टक कर देता हुआ दिख रहा है नारा बीजेपी का था NDA का था 400 पार का लेकिन फिलाल 400 पार वाली तस्वीर तो नहीं दिख रही है 60 सीटों का नुकसान 2019 से मुकाबले होता हुआ अभी तक दिख रहा है उत्तर प्रदेश जहां पर सबसे ज़ादा लोक सबाजीटे हैं वहाँ पर बड़ा उलट फेर होता हुआ दिख रहा है उत्तर प्रदेश की बात कर ले तो बार बार दावे हो रहे थे 80 में 80 के लेकिन NDA अभी तक 36 पर आगे 42 पर INDIA गडबंदन आगे है वही BSP 0 पिछली बार 10 सीट पर BSP ने जीत हासल की थी तब BSP और BSP साथ में लड़े थे लेकिन इस बार BSP ने अकेले लड़ने का फैसला की और शून्य खाता खुलता हुआ नहीं दिख रहा है अधर्स की खाते में दो सीट उत्तर प्रदेश में जाते हुई दिख रही है वही NDA की स्थिति यहाँ पर खराब दिख रही है 2019 के मुकाबले जो छोटी-छोटी दल है राजबर की बात कर ले तो राजबर के खुद के कांडिडेट पीछे चल रहे है गोसी में अर्विन राजबर पीछे चल रहे है यानि की जो छोटे-छोटे से जो जातियों वाले पार्टियों को जोड़ कर एक समीकरन साधनी की कोशिश हुई थी वहाँ पर कहीं पर गड़बड़ी दिख रही है आलंकि जो बीजेपी के तमाम गेस्ट हमारे साथ जोड़ रहे हैं नेता जोड़ रहे हैं उनका कहना है कि अब भी तस्वीर बदलने वाली है और उत्तरप्रदेश में जो आंकड़ा होगा वो होगा एंडिये के पक्ष में ये बीजेपी के नेता और बीजेपी के हमारे मेहमान वो बार बार दावा कर रहे हैं 2019 के मुकाबले एंडिये को पूरे भारत में 60 सीटों का नुकसान होता वा दिख रहा है बीजेपी अके लिए 237 पर आगे है 292 पर एंडिये आगे है इंडिया गडबंदन की बात कर ले 230 पर पूरे भारत में आगे इस वगड़ और 6 सीटों पर जीत हो चुकी है इंडिये गडबंदन की बीका निर से अर्जोन राम मेगवाल जीत गए हैं और इस वक्त हम आपको दिखा देते हैं चलिए मैजिकल वाल पर चलते हैं और मैजिकल वाल पर आपको दिखाते हैं कि क्या है तस्वीर तो magical wall हम आपको दिखाते हैं तस्वीर क्या है सबसे पहले पूरे भारत की बात कर लेते हैं भारत में इस वक्त ये जो आपके पास दिख रहा है ग्राफिक्स के जरी में आपको दिखा रहा है ये भारत का मैप आप देखिए आपको saffron भी दिख रहा है यहाँ पर blue color भी तस्वीर थी ऐसा लग रहा था 2019 में 2014 में कि पूरा सैफ्रोन रंग जो है नारंगी रंग से पटा हुआ था लेकिन इस बार की तस्वीर देखिए आपको सारे रंग यहां पर नजर आ रहे हैं भारत की इस मैप पर 293 पर NDA आगे लेकिन नुकसान 57 सीटों का भी 60 सीटों का 228 पर यह आगे चल रहे हैं 2019 के मुकाबले 99 सीटों का फायदा होता हुआ दिख रहा है 99 सीटों पर आगे चल रहे हैं अन्य की बात कर ले 21 पर आगे और 43 सीट की कमी होती दिख रही अन्य के खाते में जो 2019 में गई थी और अभी यह आकड़ा बदल रहा है और पूरी तस्व से देखिए उत्तर प्रदेश का यह म्याप आपके सामने है और यहां पर भी आपको अगर नारंगी रंग दिख रहा है तो हरा रंग और नीला रंग भी दिख रहा है यहां पर हरा रंग समाजवादी पार्टी का नीला कॉंग्रेस का नारंगी बीजेपी का अब आप इसे देखकर समझ सकते हैं कि पिछली बार पिछली बार आपको पूरा जो NDA गड़ बंदन ही दिख रहा था हर तरफ नारंगी नारंगी लेकिन इस बार आपको तमाम कलर्स नजर आ रहे हैं तस्वीर यहाँ पर देखे टैली दिखा देते हैं आपको 80 में 80 के जो रुझान इस वक सानुता दिख रहे हैं